तो दोस्तों आज की इस Motivational Story में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे इंडियन सुपरस्टार की जो आते तो एक फिल्मी बैकग्राउंड से हैं, लेकिन इन्होंने अपनी लाइफ में जो कुछ भी हासिल किया है वो अपनी कड़ी मेहनत और लगन के दम पर किया है, जिन्हें अब तक कई बार फिल्म फेयर, साइमा और नंदी अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है और जिनका नाम दो हज़ार तेरह से फोर्ब्स इंडिया सेलिब्रिटी हंड्रेड की लिस्ट में भी शामिल किया जा चुका है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं साउथ फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने सुपरस्टार रामचरण की, जिनका रियल नेम कोनिदेला रामचरण तेजा है। ये अपने चार्मिंग लुक और गुड पर्सनैलिटी से अपने फैंस के बीच खासे चर्चित रहते हैं।
जितनों को भेजना है भेज, पर कोई वापस नहीं जाएगा।
हमारी फौज की तादाद को देखकर तू वहीं दम तोड़ देगा।
उसकी चिंता तू मत कर, बस देखना कि तू गिनती ना भूल जा।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इनकी इस Motivational Story को और जानते हैं इनके एक नॉर्मल इंसान से फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार बनने के पूरे सफर को। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो ऐसी ही और Motivational Stories जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करके बेल के आइकन को जरूर ऑन कर दीजिए और साथ में लाइक, शेयर और कमेंट करना भी ना भूलें। तो दोस्तों रामचरण की इस कहानी की शुरुआत होती है सत्रह मार्च उन्नीस सौ पचासी को, जब चेन्नई तमिलनाडु में साउथ इंडस्ट्री के मेगा स्टार चिरंजीवी और सुरेखा के घर में इनका जन्म हुआ। इनकी दो बहनें भी हैं और ये अल्लू रामलिंगा के ग्रैंडसन हैं। साउथ इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर नागेंद्र बाबू, पवन कल्याण और अल्लू अरविंद इनके अंकल हैं और स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन, वरुण तेज, साई धर्म तेज, अल्लू शिरीष और निहारिका कोनिदेला इनके कजन हैं। दोस्तों अगर बात करें इनकी एजुकेशन की तो इनकी शुरुआती पढ़ाई Padma Seshadri Bala Bhavan senior secondary school Chennai से पूरी हुई और फिर इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन के लिए एस टी मैरी कॉलेज हैदराबाद में एडमिशन ले लिया, लेकिन अपने एक्टिंग करियर की वजह से इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन बीच में ही छोड़ दी। दोस्तों अगर बात करें इनके कैरियर की तो ये पहले एक ऑटोमोबाइल इंजीनियर बनना चाहते थे, लेकिन जब ये ग्रेजुएशन कर रहे थे तो इन्होंने अपना मन फिल्म इंडस्ट्री में जाने का बना लिया और यही वजह थी कि इन्होंने एक्टिंग में अपना करियर बनाने के लिए अपनी ग्रेजुएशन बीच में ही छोड़ दी थी। दोस्तों अगर रामचरण चाहते तो अपने पिता के नाम पर फिल्म इंडस्ट्री में आसानी से डेब्यू कर सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया और फिल्मों के लिए ऑडिशन देने लगे। और जब दो हज़ार सात में आई इनकी फर्स्ट फिल्म चिरुता का ऑडिशन चल रहा था तो ये वहां ऑडिशन देने के लिए पहुंच गए और ये उसमें पहली बार में ही सिलेक्ट हो गए। और फिर दो हज़ार सात में इन्होंने डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ की फिल्म चिरुता से फिल्मों में शानदार डेब्यू किया। इनकी ये फिल्म सुपरहिट रही और इस फिल्म के लिए इन्होंने नंदी स्पेशल ज्यूरी अवार्ड और Filmfare award for best male debut भी जीता और इनकी ये फिल्म सिनेमा घरों में सौ दिन तक लगी रही। और फिर दो साल के गैप के बाद इन्होंने दो हज़ार नौ में फिल्म मगधीरा की। इनकी ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट रही और इसके लिए इन्हें छह फिल्म फेयर अवार्ड और नंदी अवार्ड जैसे और भी कई अवार्ड से सम्मानित किया गया और इस फिल्म में इनके साथ काजल अग्रवाल नजर आई थी। अब ये साउथ फिल्म इंडस्ट्री में अपनी अच्छी खासी पहचान बना चुके थे और फिर ऑरेंज, रचा और नायक जैसी सफल तेलुगु फिल्में करने के बाद इन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू करने का सोचा।
और फिर दो हज़ार तेरह में इन्होंने जंजीर फिल्म के जरिए बॉलीवुड में शानदार डेब्यू किया। इनकी इस फिल्म को भी लोगों ने खूब पसंद किया और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इस फिल्म में इनके साथ प्रियंका चोपड़ा और संजय दत्त नजर आए थे। और इसके बाद तो इन्होंने येवड़ू, ब्रूसली, ध्रुवा, विनय विधेय रामा और सिएरा नरसिम्हा रेड्डी जैसी कई सफल तेलुगु फिल्मों में काम किया और कई सारे अवार्ड्स भी जीते और दुनिया को ये बता दिया कि वह भी एक अच्छे कलाकार हैं और हमेशा अपने नए लुक के साथ फिल्मों में काम करके अपने चाहने वालों का दिल जीत लेते हैं। दोस्तों अगर बात करें इनकी मैरिज लाइफ की तो इन्होंने अपोलो चैरिटी की वाइस चेयरमैन और बी पॉजिटिव मैगजीन की चीफ एडिटर उपासना कामिनेनी से एक दिसंबर दो हज़ार ग्यारह को एंगेजमेंट की और फिर चौदह जून दो हज़ार बारह को इन्होंने टेम्पल ट्रीज फार्म हाउस में शादी कर ली। अगर बात करें इनकी अपकमिंग मूवीज की तो इनकी आचार्य और ट्रिपल आर मूवी आने वाली है। तो दोस्तों ये थी रामचरण की Motivational life story. हम उम्मीद करते हैं कि इनकी आने वाली सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल साबित हों। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो ऐसी ही और Motivational Stories जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करके बेल के आइकन को जरूर ऑन कर दीजिए और साथ में लाइक, शेयर और कमेंट करना भी ना भूलें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी।